लाउस की तस्वीरे दिखाते हैं प्रिधार मंत्री नरेंदर मोदी इस वक्त लाउस के दौरे पर बाइलेटरिल टॉक्स की तस्वीरे लगतार वहाँ से सामने आते हुए और देखे किस तरीके से जो डेलिगेशन्स हैं उससे भी मुलाकात करते हुए अलग-अलग देशों क आसियान सम्मेलन में शामिल होने के लिए प्रिधार मंत्री वहाँ पर पहुंचे और इससे पहले भी अलग-अलग देशों से जब उन्होंने बाइलेटरल टॉक्स की जड़े कई विश्यों पर बातचीत की तो किस तरीके से अलग-अलग विश्यों पर भारत का स्टैंड ह वो उन्होंने रखने का काम किया कैसे तमाम विश्यों को लेकर के ये जो पूरे आसियान के देश हैं वो एक जुट हो इसको लेकर के हावान में प्रिधार मंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से किया गया और अभी इस वक्त जो आप तस्वीरे देख रहे हैं ये बाइलिटर वो बढ़ता है क्योंकि जब प्रिधार मंत्री वहां पर पहुंचे हैं तो जाहिर है कि कई सारे ऐसे विशे हैं जिसको लेकर के चर्चा खास तोर पर जो इस वक्त पूरी दुनिया में हालात बने हुए हैं प्रिधार मंत्री ने इस बात का जिक्र भी किया था कि अभी स्तियां हैं वो ठीक हो सकती है और इसी को लेकर के प्रिधार मंत्री नरेंद्र मोदी ने बीदे दिनों भी कई सारे देशों के राष्टा धक्षों से मुलाकात की और देखिए ये जो पूरा आस्यान भारत शिकर सम्मेलर है उसके बारे में भी मैं आपको बता रहें किसमे कौं कौं है कौं कौं से पार्टन कांटरी हैं प्रिधार मंत्री का ये जो पूरा दोरा है वो बहुत ज़्यादा आहम हो जाता है प्रिधार मंत्रि इस वक्त लाउस में मौजू हैं शिकर सम्मेलर में कई विशयों पर चर्चा लेकिन सब्की निगाव बाइलेटरल ट्लॉ हुई होती हैं क्योंकि जाहिर है कि जब दो देश आमने सामने बैठते हैं तो रणितिक लिहास से कूट नितिक लिहास से वैपारिक साच्छेदारी के तौर पर कई सारे एहम फैसले होते हैं और जब प्रधानमंत्री एक एक करके तमाम देशों के राष्टा धक्षों से मिल दाश रहें तो उसके उसमें नहित कई सारे माइने हैं कई सारे संदेश हैं और इसी कड़ी में ये सीधी तस्वीर है इस वुक्त हम आपको दिखाते हैं प्रधारमंत्री नरेंद्र पर जो कि इस वकट पर मौजूद है बलिटिरल टोक्स इसल आम फ्री नरेंद्र पर से कर प्राथमिक्ता को भी दर्शाता है भारत की प्रतिबत्ता को भी दर्शाता है और इसी कड़ी में आगे भी जो भी तस्वीरे लाओं से सामने आएंगे वो भारत 24 आप तक पहुंचाएगा